दोस्तों, Cricket Expert के World Cup 2023 pitch report special segment में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Greenfield International Cricket Stadium Thiruvananthapuram का pitch Report लेके आए हैं। यहाँ पर World Cup 2023 के ठीक पहले जो Warm up Matches खेले जाने हैं, इनमें से चार महत्वपूर्ण Warm up मुकाबले खेले जाएंगे। इस वीडियो में हम समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर होने वाले मुकाबलों में इस पिच का क्या इम्पैक्ट देखने को मिलता है, बाउंड्रीज कैसी है, कैसे स्टैट्स निकल के आए हैं, ढेर सारे नॉलेजेबल फैक्ट फैक्ट यहाँ पर मिलने वाले हैं।
नॉलेज और फैक्ट।
वीडियो ज़बरदस्त है दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए। दोस्तों, कुल मिला के चार Warm up मुकाबले इस वेन्यू पर खेले जाएंगे जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। और पिच की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर भी बैटिंग फ्रेंडली कंडीशन देखने को मिलती है, छोटी बाउंड्री रहती है, आउटफील्ड तेज रहती है, लेकिन यहाँ की खासियत ये होती है कि शुरुआती एक आध घंटे तक थोड़ा सीम अच्छा मिलता है, तेज गेंदबाजों को थोड़ा मदद मिलती है, लेकिन उसको काटने के बाद बढ़िया स्कोर बनते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि इस दौरान विकेट्स भी निकल जाते हैं। केवल दो वनडे मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने एक बार तो चेज करने वाली टीम ने भी एक बार मुकाबला जीता है और ये दोनों ही बार जीतने वाली टीम भारतीय टीम ही रही है। मतलब भारत इस वेन्यू पर वनडे क्रिकेट में अभी तक इनविंसिबल अजेय रहा है। कुल मिला के अगर हम एवरेज स्कोर देखें तो पहले इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ सैंतालीस तो दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर मात्र 89 का है। दोस्तों, इसका ये मतलब नहीं है कि दूसरे इनिंग में बैटिंग करना यहाँ पर बेहद मुश्किल हो जाता है। 89 का एवरेज स्कोर इसलिए बना है कि एक बार वेस्टइंडीज की टीम बहुत छोटा टारगेट दी भारत को जीतने के लिए और दूसरी बार श्रीलंका की टीम पूरी तरह से कोलैप्स हो गई थी बल्लेबाजी में हाई टारगेट के प्रेशर में। तो इस बिहाफ पे यहाँ पर सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर मात्र 89 है, अदरवाइज यहाँ पर बैटिंग में इतनी कोई दिक्कत नहीं होती है। वहीं पर दोस्तों बात करें हाईएस्ट टोटल की तो भारत के नाम है, जो कि श्रीलंका के अगेंस्ट पाँच विकेट पर 390 रन बनाए थे। तो लोवेस्ट टोटल की बात करें तो श्रीलंका की टीम मात्र 73 बना के ऑल आउट हो गई थी टीम इंडिया के अगेंस्ट। हाईएस्ट स्कोर चेज की बात करें तो वेस्टइंडीज की टीम 105 बनाई थी, जिसको कि आसानी से भारतीय टीम चेज करके मुकाबला जीत ली थी। यहाँ का ये हाईएस्ट स्कोर चेज है तो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड में जो भारतीय टीम 390 बनाई थी उसके जवाब में श्रीलंका को मात्र 73 पे आउट करके यहाँ पर वनडे क्रिकेट की सबसे बड़ी जीत दर्ज की थी, जो यहाँ का लोवेस्ट स्कोर डिफेंड है। दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 से कम यहाँ पर एक बार बना है, जबकि 350 से ज़्यादा एक बार बना है। बीच का कोई भी स्कोर अब तक नहीं मिल, देखने को मिला है, केवल दो ही वनडे मुकाबले हुए हैं। बात करें दोस्तों बाउंड्री की, तो यहाँ पर भी एक छोटी बाउंड्री हमको देखने को मिलती है। स्क्वायर बाउंड्री पैंसठ मीटर के रेंज में, तो स्ट्रेट बाउंड्री सत्तर मीटर के रेंज में कैलकुलेट की जा सकती है। बात करें दोस्तों इन मुकाबलों की, तो पहला मुकाबला एक नवंबर 2018 को देखने को मिला था। वेस्टइंडीज और भारत आमने सामने थे। वेस्टइंडीज की टीम बत्तीसवें ओवर में ही 104 बना के ऑल आउट हो जाती है। जडेजा को चार विकेट मिलते हैं, बुमराह खलील अहमद के नाम भी दो दो विकेट, जबकि भुवनेश्वर और कुलदीप के नाम एक एक विकेट आते हैं। इस छोटे से योग को आसानी से पंद्रहवें ओवर में शिखर धवन का विकेट खो के भारतीय टीम 105 बना के मुकाबला जीत लेती है। शिखर धवन को थॉमस आउट कर लेते हैं। यहाँ पर तेज गेंदबाजों को मिलते हैं छः विकेट, स्पिनर्स के खाते में आते हैं पाँच विकेट। दूसरा और अंतिम मुकाबला इस वेन्यू का 15 जनवरी 2023 को देखने को मिला था और यह इतिहास के पन्नों पर अभी तक का सबसे बड़ा ओडीआई विनिंग मुकाबला देखने को मिला था। भारत ने एक लंबे चौड़े अंतराल से हरा दिया था श्रीलंका की टीम को। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम पहले शुभमन गिल के शानदार 116 और उसके बाद विराट कोहली के धमाकेदार एक रन की बदौलत 50 ओवर में पाँच विकेट पर 390 रन का विशालकाय योग बनाती है। जवाब में श्रीलंका की टीम पूरी तरह से यहाँ पर सिराज, शमी और कुलदीप के आगे घुटने टेक देती है, मात्र 73 बना के ऑल आउट होती है और भारत को 317 रन की इतिहास की सबसे बड़ी जीत यहाँ पर मिल जाती है। कुल मिला के यहाँ पर तेज गेंदबाजों ने ग्यारह विकेट निकाले, स्पिनर्स के नाम आए सिर्फ दो विकेट। और दोस्तों इन दोनों ही वनडे मुकाबलों में 26 विकेट गिरे, जिसमें तेज गेंदबाजों ने 17 विकेट निकाले। पहले इनिंग में बॉलिंग करते हुए दोनों ही मुकाबलों में कुल मिला के सत्रह विकेट, तो स्पिनर्स को सिर्फ सात विकेट मिले। जहां पर हम बात करें पहले इनिंग में स्पिनर्स को पाँच, तो दूसरे इनिंग में सिर्फ दो विकेट मिले, दो खिलाड़ी रन आउट हुए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में एक और क्रिकेट कंटेंट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।